Once again you all are very very big welcome on chemistry insights. तो आज मैं आप लोग के लिए मैग्नेटिक बिहेवियर ऑफ सॉलिड्स लेकर के आया हूँ। आप यदि हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको आने वाले वीडियोस आपको रेगुलरली अपडेट्स मिलते रहेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखिए आपका सबसे पहला आपका पॉइंट यहाँ पे है Magnetic Properties Of Solid है ना, इसका सबसे पहला पॉइंट का है पारामैग्नेटिक सॉलिड है ना। सबसे पहले हम स्टडी करेंगे पारामैग्नेटिक सॉलिड के बारे में, ठीक है। तो देखिए पारामैग्नेटिक सॉलिड के बारे में आप लोग थोड़ा बहुत जानते होंगे जी, आपका एटॉमिक स्ट्रक्चर में पढ़े होंगे कि डायमैग्नेटिक पारामैग्नेटिक मतलब सब्सटेंस का दो टाइप होता है मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज के बेसिस पे, आपका एक होता है पारामैग्नेटिक और दूसरा होता है आपका डायमैग्नेटिक। तो पारामैग्नेटिक अकॉर्डिंग क्या होता है ना कि ऐसा सब्सटेंस जिसका अट्रैक्शन क्या होगा ना आपका मैग्नेटिक फील्ड की तरफ वीकली होगा, मतलब थोड़ा सा आपका क्या होगा अट्रैक्शन होगा मैग्नेटिक फील्ड की तरफ, मतलब एक्सटर्नल अगर मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करेंगे और उस रीजन में क्या करेंगे ऐसे सब्सटेंस को प्लेस कर देते हैं तो वहां पे थोड़ा सा अट्रैक्ट होगा आपका मैग्नेटिक फील्ड की तरफ, ठीक है। तो ऐसे सब्सटेंस को बोलते हैं Paramagnetic substance. तो यहाँ पे देखिए लिखा आपका definition, such materials which are weakly attracted towards external magnetic field are called paramagnetic solid, ठीक है ना, कोई दिक्कत है। चलिए, this material contains molecules और atoms having one और मोर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। ऐसे सब्सटेंस के पास क्या होता है ना, उसके एटम्स में या फिर मॉलिक्यूल्स में क्या होगा ना आपका अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा, एटलीस्ट वन होगा, ठीक है, या फिर वन से ज़्यादा दो तीन भी हो सकता है आपका, है ना। तो एटलीस्ट वन आपका क्या होगा, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक है। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन तो समझ में आ रहा है ना, एग्जांपल में देख लीजिए आपका O two, C U two plus, F E three plus, C R three plus. चलिए मैं एक का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कर देता हूँ, वहाँ से आप समझ जाइएगा, ठीक है। आर्गन है आपका, यहाँ पे आपका कितना होगा जी आपका फोर एस जीरो और three D C R three plus है ना, तो थ्री डी थ्री, ठीक है ना, थ्री डी थ्री इस तरह से हुआ आपका। यहाँ से देखिए तो इसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, अरे one two three four five, D orbital के साथ डी सबसेल के पास पांच ऑर्बिटल होता है, देखिए इसके पास तीन अनपेयर्ड है, है ना, दिख पा रहा है ना। अरे unpaired electron single single electron आपका होगा ऑर्बिटल्स में, तो इस कारण से क्या होगा आपका ये जी पारामेटिक बिहेव करेगा, ठीक है ना। O2 के पास भी देखेंगे ना तो O2 के पास क्या होता है ना आपका, इसका पारामेट्रिक बिहेवियर शो करेगा, मतलब आप इसके मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल कॉन्फ़िगरेशन में चले जाइए, MO configuration में, तो वहां से भी आपको देखने को मिलेगा। देख लीजिए आपका थोड़ा सा देख लीजिए, मैं बस दिखा देता हूँ आपको, एकदम लास्ट वाला दिखा देता हूँ, ठीक है ना। क्या होता है आपका जी कि पाई टू पी एक्स टू, ठीक है, पाई टू पी, ठीक है, और pi two P Y two, फिर बोल सकते हैं sigma two P Z two, ऐसा करके होता है। और फिर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जो होता है वो क्या होता है आपका जी pi star two P X one और pi star two P वाई वन ऐसा करके, मतलब यही आपका क्या होता है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है। बिल्कुल लास्ट में देखेंगे तो आप, आप लोग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल कॉन्फ़िगरेशन जानते होंगे, ठीक है। चलिए खैर इसको मिटाते हैं, ठीक है, हम आगे बात करते हैं। यहाँ पे एग्जाम्पल्स आप लोग समझ गए कि बस आपको देखना है कि जिसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा वो पारामैग्नेटिक बिहेवियर शो करेगा, और वो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन का संख्या बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तीन से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तीन से ज़्यादा अगर ज़्यादा होगा ना अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन तो वहाँ पे वो Ferromagnetic substance की तरह बिहेव करने लगेगा, ठीक है। डिफरेंसेस बताएंगे कि Paramagnetic substance में और Ferromagnetic substance में क्या डिफरेंसेस होता है, ठीक है। चलिए वैसे अगर ऐसे सब्सटेंस को लोग क्या करेंगे, अब्सेंस ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, मतलब मैग्नेटिक फील्ड के अब्सेंस में रखेंगे तो उसके अंदर जो रहेगा ना आपका ईच इलेक्ट्रॉन के कारण जो कंस्टिट्यूट होगा डायपोल मोमेंट है ना, वो आपका इस तरह से रहेगा, ठीक है। ईच इलेक्ट्रॉन के कारण, देखिए अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है ना, देखिए इसका रीजन क्या होता है आपका, समझिए इस चीज़ को कि ये मैग्नेटिक बिहेवियर क्यों शो करता है। देखिए ये इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड है ना, ये अपने एक्सिस पर रिवॉल्व कर रहा होगा, अपने एक्सिस पर रिवॉल्व कर रहा था, अपने एक्सिस पर रिवॉल्व करने के कारण क्या होता है ना आपका मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करता है। अगर पेयर्ड होता तो इसके कारण आपका मान लीजिए आपका मैग्नेटिक फील्ड जो प्रोड्यूस कर रहा है वो अपवर्ड हुआ, अरे अपवर्ड एरो मतलब नीचे से ऊपर की ओर मैग्नेटिक फील्ड है, है ना। अगर पेयर्ड होता तो एक नीचे डाउनवर्ड होता, मतलब वो आपका डाउनवर्ड होता, तो ऐसे में एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देता। समझिए इस चीज़ को, ऑर्बिटल का कॉन्सेप्ट समझिए आप लोग, ऑर्बिटल का कॉन्सेप्ट बहुत सारे स्टूडेंट नहीं जानते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपका ये एक ऑर्बिटल है, इसमें दो इलेक्ट्रॉन है, एक फर्स्ट आपका एरो जो है अपवर्ड है और सेकंड एरो डाउनवर्ड है, ठीक है। तो ये क्या बताता है कि अगर यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन होगा तो ये इलेक्ट्रॉन के रिवॉल्यूशन के कारण, है ना, रिवॉल्व जो कर रहा होगा अपने एक्सिस पे, तो उसके कारण जो उसके कारण जो आपका मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा ना, उसका डायरेक्शन क्या होगा आपका, नीचे से ऊपर की ओर होगा, है ना, उसका डायरेक्शन आपका क्या होगा, नीचे से ऊपर की ओर। बट दूसरा जो आपका इलेक्ट्रॉन होगा उसके कारण जो आपका मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो रहा होगा उसका डायरेक्शन ऊपर से नीचे की ओर। तो फाइनली एक ऑर्बिटल में नेट मैग्नेटिक फील्ड आपका क्या होगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि क्या आपका इसके कारण इसके कारण दोनों के कारण इक्वल एंड अपोजिट है ना, तो इस कारण से जीरो हो जाएगा। बट अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो ये ऊपर, ये भी ऊपर, ये ऊपर, ये भी ऊपर, तो सब तो एडअप हो जाएगा ना, तो ऐड होकर के नेट नेट मैग्नेटिक फील्ड देगा ना। तो वही चीज, वही तो चीज़ बोल रहे हैं कि अगर आपका क्या होगा, एब्सेंस ऑफ मैग्नेटिक फील्ड होगा तो वो सबके कारण, तो इंडिविजुअल सबके कारण क्या कर रहा है, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा, बट सबका डायरेक्शन अलग अलग होगा, ठीक है। तो यही आपका दिखाया गया आपका net resultant dipole moment zero होगा, है ना, no net resultant dipole moment देख लीजिए आपका, no net no resultant dipole moment ऐसा लिखा हुआ आपका, मतलब कहने का सेंस है कि यहाँ पे सबके कारण जो, क्योंकि सब आपका क्या है रैंडम डायरेक्शन में है, रैंडम डायरेक्शन में ये जो डायरेक्शन दिखाया गया ना आपका, ये जो, ये जो आपका डायरेक्शन ऐसे दिखाया गया है, ये क्या है, डायपोल मोमेंट को दिखाया गया है, डायपोल मोमेंट को दिखाया गया है, ठीक है ना, डायपोल मोमेंट, ठीक है। तो ये डायपोल मोमेंट का डायरेक्शन क्या है ना, सब में आपका अलग अलग जगह डायरेक्शन है। यहाँ पे देखिए अगर हम लोग क्या करेंगे, ऐसे ही सब्सटेंस को एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के प्रेजेंस में डाल देंगे तो सारे डायपोल मोमेंट का डायरेक्शन क्या होना आपका सिंगल हो जाएगा, मतलब सबका सब एकदम मैग्नेटिक फील्ड के अलाइंड ही आपका हो जाएगा, ठीक है ना। कोई दिक्कत है, मैग्नेटिक फील्ड अगर ऐसा होगा, अगर ऐसा एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है ना, मैग्नेटिक फील्ड को ना वेक्टर बी से रिप्रेजेंट करते हैं, तो बिल्कुल उसके अलोंग में आपका हो जाएगा। तो यहाँ पे नेट नेट Magnetic Moment दे रहा है ना, यहाँ पे लिखा लिखा हुआ आपका है नॉन जीरो Magnetic Moment, तो यहाँ पे नेट Magnetic Moment दे रहा है ना, तो बस आपका यहाँ पे क्या करेगा, ये अट्रैक्शन शो करेगा, ठीक है। यहाँ पे समझिए इस चीज़ को, रिजल्टेंट डायपोल मोमेंट मतलब डायपोल मोमेंट होता क्या है, डायपोल मोमेंट को हम लोग क्या करते हैं ना, म्यू एम से रिप्रेजेंट करते हैं, और म्यू एम को तो फॉर्मूला होता है root under N into N plus two B M, ठीक है ना। आप लोग फिजिक्स में पढ़िएगा इस चीज़ को, क्लास ट्वेल्थ के मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट में पढ़िएगा, वहाँ पे पढ़ने को मिलेगा, ठीक है ना, या फिर मैग्नेटिज्म में पढ़ने को मिलेगा। यहाँ पे देखिए आपका म्यू एम इक्वल टू इतना होता है N into N plus two, ठीक है, बी एम। खैर इस चीज़ को आप लोग पढ़ चुके हैं दो दो जगह, एक तो आप केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ चुके हैं और दूसरी बात आप इसको एटॉमिक स्ट्रक्चर में भी पढ़ चुके होंगे, ठीक है, क्लास इलेंथ में। यहाँ पे देखिए एन जो होता है नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है। अगर आपका किसी भी एटम के पास एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो आपका एन के प्लस पे क्या करेंगे, वन डालेंगे, एंड then उसके कारण आपका क्या होगा, रिजल्टिंग वैल्यू मिलेगा। अगर आपका क्या है ना, किसी भी एटम या फिर मॉलिक्यूल जो भी होगा उसके पास दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा तो वहाँ पे एन के प्लस पे टू डालेंगे। ऐसा केस आपको दिख रहा है तो इसमें तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है ना, तो तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो यहाँ पे एन के प्लेस पे क्या करते जी, थ्री डालते, फिर three into three plus two कितना फाइव, तो फाइव इंटू थ्री कितना फिफ्टीन, तो फिफ्टीन का आपका स्क्वायर रूट कितना आपका आ जाएगा जी, थ्री पॉइंट समथिंग ना, वही आपका क्या होगा, आ, इसका Magnetic Moment हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> बी एम इसका यूनिट होता है, बी एम का मतलब होता है बोर मैग्नेटन, ठीक है ना। चलिए अगर आपको म्यू का वैल्यू 1.732 रहेगा दिया हुआ और बोलेगा नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए, तो देखिएगा ध्यान से, जो भी रहेगा Magnetic Moment का वैल्यू दिया हुआ है, जो उसका जो इंटीग्रल वैल्यू होता है ना वही आपका एन का वैल्यू होता है, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए ये आपका, इसका मतलब क्या है, ऐसे ऐसा कुछ रहेगा आपका वन पॉइंट समथिंग रहेगा दिया हुआ आपका Magnetic Moments, तो वहाँ पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना होगा आपका एक हो जाएगा, ठीक है। अगर ऐसा है म्यू इक्वल टू 2.83 आपका बी एम दिया हुआ, तो यहाँ पे Magnetic Moments आपका जो होगा वो कितना होगा, टू हो जाएगा। अगर म्यू इक्वल टू 3.87 है तो आपका क्या है जी, आपका कि नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। और ये क्या है आपका नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, समझते जाइएगा। अगर म्यू का वैल्यू 4.90 बी एम दिया हुआ है किसी पार्टिकुलर एलिमेंट के लिए, तो ऐसे कंडीशन में नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन उसके पास कितना आपका हो जाएगा जी, फोर हो जाएगा। अगर म्यू का वैल्यू 5.92 दिया आपका है तो नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना हो जाएगा आपका जी, फाइव हो जाएगा। और सिमिलर यहाँ पे सेवन सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो इस चीज़ को जल्दी से बता लीजिए, यही आपका क्या है Paramagnetic Solid का डिस्क्रिप्शन है, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट Diamagnetic Solid की तरफ, ठीक है। नोट करिए इसको। इसमें देखिए आपका क्या होता है, ये एक ऐसा सॉलिड होता है, ऐसा सब्सटेंस होता है जो वीकली रिपेल्ड होगा एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में। अगर इसको आप एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में पुट करते हैं तो वहाँ पे क्या होना, वीकली रिपेल्ड होगा। तो वही बात आपका यहाँ पे लिखा हुआ है, the substances which are weakly repelled by external magnetic field called diamagnetic solid. और ऐसे सॉलिड को क्या बोलेंगे जी, Diamagnetic Solid बोलेंगे, ठीक है। इसमें देखिए आपका इन these solids और इलेक्ट्रॉन्स आर पेयर्ड, है ना। ये आपका सॉलिड जो होता है ना, इसमें सारा का सारा इलेक्ट्रॉन क्या होता है, पेयर्ड होता है। इसमें आपका देखिए जैसे NaCl हो गया, इसमें पूरा का पूरा इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड होगा, TiO2 हो गया, ZnO2 हो गया, KCl हो गया, ETC, सब में क्या होगा, एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं मिलेगा। कहने का सेंस है बिल्कुल इस तरह का आपको ऑर्बिटल्स देखने को मिलेगा, ठीक है ना, सारा का सारा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे देखिए, some diamagnetic solid can behave as paramagnetic when some non stoichiometry are added. मतलब क्या होगा ना आपका कि कुछ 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 आपका है ना आपका ये डायमेटिक सॉलिड जो क्या कर सकता है, पारामेटिक की तरह बिहेव कर सकता है। कब जी, जब उसमें कुछ नॉन स्टैकियोमेट्रिक सॉलिड को ऐड करते हैं, मतलब जैसे टी आई ओ टू है तो टी आई ओ टू को नॉन स्टैकियोमेट्रिक सॉलिड को ऐड करते हैं, और आपको पता है नॉन स्टैकियोमेट्रिक सॉलिड क्या होता है, तो उसको ऐड करने के बाद आपका क्या होगा ना, ये आपका पारामेटिक की तरह बिहेव करने लगेगा, ठीक है ना। क्लियर है यहाँ तक, क्लियर है, ठीक है। अब चलिए हम लोग बात करते हैं फेरोमैग्नेटिक सॉलिड की तरफ। फेरोमैग्नेटिक सॉलिड क्या होता है आपका जी, ऐसा सॉलिड होता है जो एकदम स्ट्रांगली अट्रैक्टेड होगा एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के टुवर्ड्स में। तो वही बात आपका यहाँ पे लिखा हुआ है, तो solid which are strongly attracted towards external magnetic field called ferromagnetic solid and which do not lose their magnetic behaviour even after the removal of external magnetic field. मतलब क्या आपका कि जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के टुवर्ड्स में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांगली अट्रैक्टेड हो रहा होगा और जो अपना मैग्नेटिक बिहेवियर लूज नहीं करेगा, आप एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड को हटा भी देंगे फिर भी लूज नहीं करेगा, ठीक है ना। तो ऐसा सब्सटेंस को क्या बोलते हैं, फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस कहते हैं। और उसमें देख लीजिए आपका तीन ही ऐसा सब्सटेंस होता है, तीन ही ऐसा एलिमेंट है जो रूम टेम्परेचर पे फेरोमैग्नेटिक बिहेवियर शो करता है, जैसे एफ ई हो गया, सी ओ हो गया, एन आई हो गया, ये जो है ना आपका ये फेरोमैग्नेटिक बिहेवियर को शो करता है जी रूम टेम्परेचर पे, ठीक है। तो यही आपका रहा फेरोमैग्नेटिक सॉलिड। अब इसके हम लोग क्या करेंगे ना, कॉज के बारे में स्टडी करेंगे, थोड़ा सा डिटेल में स्टडी करते हैं, ठीक है। तो चलिए रीजन के बारे में लोग जानते हैं कि आपका फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस कैसे जनरेट होता है। तो देखिए आपका क्या होगा, it arises due to spontaneous alignment of magnetic moments due to unpaired electrons in the same direction. देखिए इसमें क्या होगा ना आपका, इस पूरे सॉलिड में क्या होगा आपका कि छोटा छोटा डोमेन्स क्रिएट होगा। डोमेन्स कहने का सेंस होगा आपका जी, आ, एक छोटा छोटा रीजन क्रिएट होगा जिसमें क्या होगा, सेम डायरेक्शन में आपका मैग्नेटिक मोमेंट होगा, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा ना, इसके लिए कंडीशन ये होता है ना आपका कि इसके पास नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है ना। जैसे आपका वन टू थ्री तक आपको बताए थे कि इस केस में जब का पैरामेट्रिक के केस में, बट इस केस में आपका क्या होगा जी, आपका टू थ्री फोर फाइव ऐसे करके भी हो सकता है, ठीक है। तो क्या होगा, ऐसा कुछ तो होगा, बट क्या होगा आपका आ, कि ऐसे केस में क्या होगा ना आपका कि यहाँ पे छोटे छोटे रीजन क्रिएट होगा और उस रीजन में आपका क्या होगा ना, सेम डायरेक्शन में मैग्नेटिक मोमेंट होगा और उस रीजन को क्या बोलते हैं, डोमेन बोलते हैं। तो यहाँ पे देखिए जैसे सॉलिड दिखाया है आपको, इसमें एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात आपका एक छोटा छोटा रीजन क्रिएट किए हैं और सब में अलग अलग डायरेक्शन में क्या है ना आपका ये एरो का डायरेक्शन है, और ये एरो का डायरेक्शन क्या बता रहा है आपका, मैग्नेटिक मोमेंट का डायरेक्शन बता रहा है, ठीक है ना। तो क्या होगा ना आपका इस इसमें आपका छोटा छोटा रीजन क्रिएट होगा और वो रीजन जरूरी नहीं है कि यही पार्टिकुलर शेप का होगा, वो किसी भी शेप का हो सकता है, ठीक है ना, वो किसी भी शेप का हो सकता है। और इस रीजन को हम लोग क्या बोलते हैं, डोमेन बोलते हैं, ठीक है ना। और इस डोमेन में क्या होगा ना, सारे का सारे मैग्नेटिक मोमेंट का डायरेक्शन सेम होगा, ठीक है। अब जैसे ही क्या करेंगे ना कि अब अब हम लोग क्या करेंगे, इसको एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में पुट करेंगे तो धीरे धीरे करके डोमेन जो है ना, धीरे धीरे करके डोमेन जो होगा वो सब एक डायरेक्शन में आता चला जाएगा, मीन्स एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के टुवर्ड्स में आता चला जाएगा। तो देखिए आपका ऊपर का कुछ मर्ज होकर के और फिर आपका इस तरह से दिखा रहा है आपका, ये देख लीजिए आपका पूरा ऊपर का रीजन ऐसे करके दिखा रहा है आपका कि सबका डायरेक्शन क्या है आपका सेम है, ठीक है। नीचे में दो आपका क्या है इरेगुलर रह गया, फिर आगे आपका क्या होगा आफ्टर सम टाइम फिर से वो दोनों भी आपका क्या होगा सेम डायरेक्शन में हो जाएगा और ये फाइनली आपका क्या होगा ना आपका फेरोमैग्नेटिक बिहेवियर को शो कर रहा है, ठीक है ना। अब ये आपका क्या होगा ना, ये स्ट्रांगली अट्रैक्टेड होगा, स्ट्रांगली अट्रैक्टेड होगा। अगर हम यहाँ पे बात करते हैं नेट मैग्नेटिक मोमेंट का, तो नेट मैग्नेटिक मोमेंट जो होगा ना यहाँ पे जीरो होगा, ठीक है। नेट मैग्नेटिक मोमेंट की बात करें तो वो जीरो होगा, बट यहाँ पे नेट मैग्नेटिक मोमेंट जो होगा ना जीरो नहीं होगा, ठीक है ना, नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे सारे के सारे डोमेन्स के कारण आपका फाइनली जो आपका नेट रिजल्टेंट मैग्नेटिक मोमेंट जो आ रहा था वो जीरो आ रहा था, बट इस केस में ऐसा नहीं होगा। तो यही आपका क्या था, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज था, फेरोमैग्नेटिक प्रॉपर्टीज था, ठीक है ना। ये आप इस तरह से समझ गए। अब हम लोग चलते हैं लास्ट टू एंटी फेरीमैग्नेटिक और फेरीमैग्नेटिक, ठीक है ना। Anti ferromagnetic solid, anti ferromagnetic solid, देखिए फेरोमैग्नेटिक का जस्ट उल्टा, फेरोमैग्नेटिक का प्रॉपर्टीज क्या होता है, अट्रैक्शन, है ना। ये भी आपका कुछ ऐसा ही हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे होंगे कि आपका ये फेरोमैग्नेटिक या फिर Paramagnetic जैसा अट्रैक्शन कुछ देगा, शो करेगा, ठीक है। बट हम लोग के जस्ट उल्टा होगा, एंटी लगा हुआ ना, जस्ट आपका क्या होगा, एक्सपेक्टेशन के जस्ट अपोजिट होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे समझिए क्या आपका है, the substance which are expected to show paramagnetic और ferromagnetic on the basis of unpaired electrons. इसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा, ये आपका ऐसा लगेगा कि ये शो करेगा आपका Paramagnetic या फिर फेरोमैग्नेटिक जैसा, but but actually have zero magnetic moment, मतलब क्या होगा आपका ये कोई मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज नहीं शो करेगा, ठीक है, कॉल्ड एंटी Ferrimagnetic Solid. ये ऐसा क्यों होता है जी, तो इसके पास जो भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा ना उसके कारण जो डायपोल मोमेंट जो आपका एजाइन होगा वो जस्ट आपका क्या होगा ना अपोजिट हो जाएगा, equal and opposite, equal and opposite, equal and opposite हो जाएगा। देख लीजिए उसको हम लोग ऐसे डायग्रामेटिक दिखाएं आपका यहाँ पे, यहाँ पे अपोजिट स्पिन है, समझिए इस चीज़ को, अगर ये अपवर्ड है तो ये डाउनवर्ड है, upward downward up down up down up down ऐसे करके। अगर आप इसमें से, इस एग्जांपल में से किसी भी एक एग्जांपल को आप उठाते हैं और तब चेक करो आप, यहाँ पे एम एन ओ है ना, एम एन ओ कहने का सेंस क्या, एम एन के पास दो प्लस, तो दो प्लस निकाल दो भाई इस तरह से। तो अब आप इसका इलेक्ट्रॉनिक कन्फिगरेशन करेंगे तो क्या आपका आएगा जी फोर एस जीरो और थ्री डी फाइव। देखिए इसके पास पांच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन था, है ना, पांच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन था, तो ये ऐसा हम लोग सोच सकते थे कि ये बहुत ही तगड़ा वाला आपका क्या करेगा, ये मैग्नेटिक प्रॉपर्टी शो करेगा, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग Ferromagnetic Substance होगा, बट ऐसा नहीं होगा। ये पांचों इलेक्ट्रॉन का और अदर आपका क्या होगा, अदर जो आपका क्या होगा एम एन ओ होगा, उसमें आपका क्या होगा ना, उसमें जो आपका होगा पांचों का पांचों इलेक्ट्रॉन, उन सब का अगर इस सब का अपवर्ड होगा तो उन सब का डाउनवर्ड होगा। इस तरह से पूरा का पूरा नेट मैग्नेटिक मोमेंट जो होगा आपका पूरा सॉलिड में वो कैंसिल आउट हो जाएगा, दैट इज जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इस कारण से आपका क्या होता है, होता है आपका कि ये कोई भी मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज नहीं शो करता है, ठीक है, इसलिए लिखे एंटी एंटी Ferromagnetic Solid, ठीक है, आपको समझ में आ गया, ठीक। चलिए नेक्स्ट अब आपको देखिएगा फेरी मैग्नेटिक सॉलिड, फेरो नहीं फेरी, ठीक है ना। फेरी में क्या होगा ना आपका, इसमें हम लोग ऐसा सोच रहे होंगे, ऐसा थिंक करेंगे, ऐसा उम्मीद लगाएंगे कि ये बहुत ही ज़्यादा लार्ज मैग्नेटिक बिहेवियर शो करेगा, but actually show a small net magnetic moment. But आपका क्या होगा ना, ये small net magnetic moment show करेगा। मतलब हम लोग ऐसा एक्सपेक्ट करेंगे कि ये खतरनाक टाइप का मैग्नेटिक मोमेंट, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज आपका शो करेगा, बट ये एक्चुअली स्मॉल शो करता है। क्यों शो करता है ये स्मॉल? क्योंकि यहाँ भी ऐसा ही कुछ बात होता है। अब यहाँ पे तो इक्वल नंबर ऑफ अपोजिट था आपका जी, आ, ये इक्वल नंबर ऑफ अपोजिट आपका डायपोल मोमेंट्स था, बट यहाँ पे unequal number of opposite dipole moments होगा, इस कारण से ऐसा होता है। दो अपवर्ड है एक नीचे है, दो अपवर्ड है एक नीचे, दो अपवर्ड है एक नीचे है, इस तरह से जस्ट हम एक, एक एग्जांपल के रूप में आपको दिखाए हैं, वहाँ पे आपका इस तरह से शो करेगा, तो इस कारण से इसका मैग्नेटिक बिहेवियर जो आपका होगा वो डिक्रीज कर जाएगा। जैसे एग्जाम्पल में देख लीजिए आपका F E three O four जिसको लोडस्टोन कहते हैं, ठीक है ना, एफ ई थ्री फोर, या फिर फेराइट्स की बात करेंगे, फेराइट्स आप लोगों को पढ़ाया भी गया है, है ना, फेराइट्स, तो फेराइट्स में आपका M F E two O four है, एम के प्लेस पे आपका कोई भी बाईवेलेंट या डाईवेलेंट आपका क्या हो सकता है, आयंस प्रेजेंट हो सकता है, ठीक है। तो यही आपका था मैग्नेटिक बिहेवियर था, था, ठीक है ना, मतलब सॉलिड का मैग्नेटिक बिहेवियर था। अब हम लोग चलते हैं टेम्परेचर पे कैसे डिपेंड करता है ये सब, ठीक है ना। टेम्परेचर मतलब टेम्परेचर क्या इन्फ्लुएंसेस करता है इसको। वैसे हम लोग मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज के बारे में क्लास टेंथ वगैरह में पढ़ चुके होंगे कि अगर किसी मैग्नेट को हीट करेंगे तो टेम्परेचर क्या, सॉरी हीट करेंगे तो उसका मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज पे अफेक्ट करता है, ठीक है। तो कैसे अफेक्ट करता है उन सब चीज़ को स्टडी करते हैं, ठीक है। तो चलिए इसको नोट कर को बताते हैं कि ये आपका टेम्परेचर कैसे इन्फ्लुएंस करता है मैग्नेटिक बिहेवियर पे, ठीक है। तो यहाँ पे समझिए इस चीज़ को, ऑल मैग्नेटिकली ऑर्डर्ड सॉलिड मतलब ऐसा सॉलिड जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज को शो करता होगा, जैसे आपका फेरोमैग्नेटिक हो गया, एंटी फेरोमैग्नेटिक हो गया और फेरीमैग्नेटिक, है ना। ये सब क्या हो सकता है ना आपका जी, changes into paramagnetic state on increasing temperature. अगर आप टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो ये सब का सब आपका क्या होगा, सॉलिड जो होगा वो पारामैग्नेटिक में कन्वर्ट होता है। ऐसा क्यों होता है जी? क्योंकि टेम्परेचर जैसे बढ़ाते हैं तो जो भी आपका उसका डोमेन्स होता है ना, आपका डोमेन्स बोल सकते हैं, फिर डायपोल मोमेंट जो भी होता है, ऐसा आपका जो है ना इसलिए होता है क्योंकि वहाँ पे जो होता है ना उसके स्पिन में रैंडमाइजेशन हो जाता है, ठीक है ना, मतलब रैंडम हो जाता है उसका सारा का सारा स्पिन आपका रैंडम होता है, मतलब जो पार्टिकुलर डायरेक्शन में अलाइंड था वो पार्टिकुलर डायरेक्शन में अलाइंड नहीं होता, उसका डायरेक्शन आपका क्या होता है थोड़ा थोड़ा चेंज कर जाता है, ठीक है। इस कारण से क्या होता है ये पारामैग्नेटिक बिहेवियर को शो करने लगता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कुछ एग्जाम्पल्स लेकर के दिखाए हैं कि जैसे फेरोमैग्नेटिक Ferrimagnetic Substance है आपका F E three O four, ठीक है ना, और इसको अगर आप 850 डिग्री केल्विन सॉरी 850 केल्विन पे आप इसको हीट करते हैं तो पारामैग्नेटिक में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह बात करते हैं एंटी फेरोमैग्नेटिक, जैसे बी टू ओ थ्री है, इसको 750 केल्विन पे हीट करते हैं तो क्या होगा आपका पारामैग्नेटिक में कन्वर्ट हो जाएगा। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, अलग अलग आपका क्या होगा ना सॉलिड के लिए अलग अलग टेम्परेचर रहेगा आपका वो कन्वर्ट होने के लिए, ठीक है, ठीक है। चलिए एक पार्ट मतलब एक देख लीजिए आपका यहाँ पे डेफिनेशन कुछ लिख दें, कभी कभी आपको ये भी पूछा सकता है, the temperature above which a ferromagnetic solid changes into paramagnetic solid called Curie point और Curie Temperature. अगर आपको Curie Point Curie Temperature बोला जाएगा तो क्या बोलेंगे आपका जी, ऐसा टेम्परेचर जिसके ऊपर है ना, जिसके ऊपर क्या होगा कोई भी Ferromagnetic Substance होगा वो कन्वर्ट हो जाएगा पारामैग्नेटिक में, ठीक है ना। एक ऐसा पार्टिकुलर टेम्परेचर जिसके ऊपर जाएंगे तो आपका क्या होगा पारामैग्नेटिक सॉलिड आपको देखने को मिलेगा वही सब्सटेंस, और अगर नीचे आएंगे तो वो फेरोमैग्नेटिक सॉलिड के रूप में ऑब्टेंड होगा, ठीक है। तो इस तरह से आपका सॉलिड स्टेट पूरी तरह खत्म हुआ। अब आप लोग क्वेश्चंस बनाइएगा, जो भी किसी भी तरीके का डाउट्स होगा जे एडवांस लेवल तक आप मेरे से व्हाट्सअप नंबर पे पूछ सकते हैं, ठीक है ना। आपको व्हाट्सअप नंबर प्रोवाइड किया जाता है वीडियो के स्टार्टिंग में ही, ठीक है। वहाँ पे आप मेरे से मैसेज करके फिर पूछ सकते हैं किसी भी तरीके के क्वेश्चंस को, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में एक नए से टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।